दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे इंटरनल कंबशन इंजन में प्रयोग होने वाले दो महत्वपूर्ण पार्ट Crankshaft और Camshaft के बीच में क्या डिफरेंस होता है। वैसे तो इंटरनल कंबशन इंजन में शाफ्ट और गियर के कॉम्बिनेशन का हम इस्तेमाल करते हैं पावर को जनरेट करने के लिए, लेकिन फिर भी इंजन की वर्किंग में Crankshaft और Camshaft बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। तो जानते हैं कि इन दोनों पार्ट्स में क्या क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले बात करते हैं Crankshaft और Camshaft किस मटेरियल की बनी होती हैं। Crankshaft स्टील, अलॉय स्टील की बनी होती हैं, जिसे फोर्जिंग प्रोसेस के द्वारा तैयार किया जाता है, जबकि जो Camshaft होती है यह कास्ट आयरन या फिर स्टील की बनी हो सकती है, जिसे हम कास्टिंग से तैयार करते हैं। अब बात करते हैं लोकेशन की। जो Crankshaft होती है यह इंजन के बॉटम एंड पर यह लोकेटेड होती है, एक प्रकार से कह सकते हैं कि सिलेंडर से ये नीचे होती है, जबकि जो Camshaft होती है यह इंजन के टॉप एंड पर माउंटेड होती है, या कह सकते हैं कि सिलेंडर से ऊपर होती है। जो सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट होती है उससे ये ऊपर होती है, सिलेंडर हेड में होती है। और जो Crankshaft होती है यह क्रैंक केस में होती है। अब बात करते हैं कि इन दोनों की वर्किंग किस प्रकार से होती है और दोनों की वर्किंग में क्या-क्या डिफरेंस रहता है। जो Crankshaft होती है इसका मेन काम होता है कि जो इंजन से हमें आउटपुट मिलती है, जो पावर जनरेट होती है, उसे हम फ्लाई व्हील और ट्रांसमिशन या गियर बॉक्स के माध्यम से जो व्हीकल का व्हील होता है उस तक उसको ट्रांसमिट करने का कार्य करती है। और जो Crankshaft की अगर बात करते हैं, इसके जो पार्ट होते हैं इसमें ये वेब लगे होते हैं और यहाँ पर ये मेन जनरल बीयरिंग्स होते हैं और ये क्रैंक पिन होती है जिसकी मदद से इसे हम कनेक्टिंग रोड के साथ इसको कनेक्ट करते हैं। और जो Camshaft की अगर हम बात करते हैं, जैसा कि बात की सिलेंडर हेड में जो क्रैंक जो Camshaft है वो लगी होती है। Camshaft की दो तरह से अरेंजमेंट होती है, एक होती है S O H C single over head cam और D O H C dual over head cam. अगर सिंगल ओवर हेड कैम है तो उस केस में हम सिंगल कैम का यूज़ करते हैं जिसमें एक इनटेक और एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है। लेकिन जो ड्यूल ओवर हेड कैम होती है, जैसा इस डायग्राम में अगर आप देखें, जो मॉडर्न इंटरनल कंबशन इंजन है उसमें हम चार Camshaft का यूज़ करते हैं, वन टू थ्री और यहाँ पर फोर। और ये ड्यूल होती हैं, दो दो लगी होती हैं, दो दो के पेयर आपको नज़र आ रहे हैं। और इन दोनों में क्या होता है कि दो इसमें इनटेक वाल्व होते हैं और दो इसमें एग्जॉस्ट वाल्व होते हैं। मतलब कि मोर इनटेक होगी, मोर वाल्व्स होंगे, जिससे मोर एग्जॉस्ट गैसेस है वो एग्जॉस्ट होगी, और जो हमारा जो फ्यूल है या जो एग्जॉस्ट गैसेस हैं उनको ज़्यादा स्पेस मिल जाता है फ्लो करने के लिए, और जिससे इंजन की जो पावर है वो इंक्रीज़ हो जाती है।
और जो Camshaft है, इस पर यहाँ अगर हम देखें, यहाँ पर कैम लोब्स लगे हुए हैं और इनका मेन कार्य होता है इनटेक और आउटलेट वाल्व को ओपन या क्लोज करना करेक्ट टाइमिंग पर। अब बात करते हैं कि इनको कैसे रोटेट किया जाता है, Crankshaft को कैसे रोटेट करते हैं, Camshaft को कैसे रोटेट करते हैं। जो Crankshaft होती है, अगर आप देखें यहाँ पर, यह Crankshaft और पिस्टन के बीच में कनेक्टिंग रोड लगी होती है। कनेक्टिंग रोड का एक एंड जो पिस्टन के साथ कनेक्टेड होता है गजन पिन की मदद से, और जो दूसरा एंड होता है वो Crankshaft के साथ जुड़ा होता है क्रैंक पिन की मदद से। जैसे ही पिस्टन सिलेंडर में रेसिप्रोकेट करता है, जैसे ही सिलेंडर की वर्टिकल मोशन होती, मूवमेंट होती है, उसको Crankshaft के माध्यम से उसको रोटरी मोशन में कन्वर्ट कर दिया जाता है। इस प्रकार से Crankshaft है वो रोटेट करती है। तो कह सकते हैं कि इसे पिस्टन के द्वारा कनेक्टिंग रोड के माध्यम से इसको रोटेट किया जाता है। जब बात करते हैं Camshaft की, जैसे ही Crankshaft रोटेट करती है, क्योंकि जो Camshaft है इसको ड्राइव किया जाता है Crankshaft की मदद से, क्योंकि यहाँ पर जो एक गियर लगा होता है उसके बाद यहाँ पर एक आइडियल गियर लगा होता है, तो एक चेन की मदद से इसको रोटेट किया जाता है। या कह सकते हैं कि इसमें एक टाइमिंग बेल्ट अटैच होती है या टाइमिंग चेन का इस्तेमाल कर सकते हैं Camshaft को रोटेट करने के लिए, और इसे हम Crankshaft की मदद से ही इसे रोटेट करते हैं। और जो क्रैंक, जो Camshaft होती है उस पर ये देखें आप कैम लोब्स लगे हुए हैं, उसके बाद यहाँ पर टैपेट लगे हुए हैं जो रेड कलर के हैं, उसके बाद वाल्व स्प्रिंग है, फिर वाल्व्स लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर रोकर आर्म पुश रोड का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार से मेन कंपोनेंट होते हैं Camshaft के केस में। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि Crankshaft और Camshaft में क्या डिफरेंस होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।